पेश है श्रीगंगानगर जिले की टॉप फोर खबरें। लॉकडाउन के दौरान आवश्यक वस्तुओं से जुड़े व्यापारियों के लिए जिला प्रशासन ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। जिला कलेक्टर श्री प्रसाद एम नकाते ने बताया कि कोई भी दुकानदार यदि कालाबाजारी करता पाया गया तो उसके खिलाफ विभागीय कार्रवाई की जाएगी। विभाग की ओर से लॉकडाउन के दौरान उसकी दुकान पूर्णतः बंद कर दी जाएगी। जिला कलेक्टर श्री प्रसाद एम नकाते ने व्यापारियों से अपील की कि वे अनावश्यक रूप से वस्तुओं के दाम न बढ़ाएं और उचित मूल्य पर लोगों को सामान उपलब्ध करवाएं ताकि लोगों को राहत मिल सके। प्रशासन ने कालाबाजारी रोकने के लिए जिला रसद अधिकारी राकेश सोनी व उनकी टीम के नंबर जारी करते हुए कालाबाजारी रोकने वाले व्यापारियों की सूचना देने के लिए निर्देश दिए हैं। वहीं घड़साना में पिछले तीन दिनों से लगातार हो रही बारिश के बावजूद भी पुलिस प्रशासन पूरी मुस्तैदी से लॉकडाउन को सफल बनाए हुए हैं। पुलिस विभाग के जवान पूरी निष्ठा के साथ न, नजर आ रहे हैं। चारों तरफ सन्नाटा पसरा हुआ है। इक्का दुक्का राहगीरों के अलावा कोई नजर नहीं आ रहा। बारिश में घड़साना थाने के इंचार्ज विजेंद्र शीला व नरेंद्र शर्मा के अलावा स्टाफ जगह जगह पर नाका लगाकर व्यवस्था बनाए हुए हैं। बिना किसी काम के किसी को बाहर नहीं निकलने दिया जा रहा। बाहर से आने वाले व्यक्तियों के यात्री अनुमति प्रमाण पत्र देखकर ही प्रवेश दिया जा रहा है। क्षेत्र में पिछले चार दिनों से लगातार हो रही बारिश से किसान चिंतित दिखाई दे रहा है कि पका पर खड़ी गेहूं एवं सरसों के अलावा अन्य फसलों पर बारिश की मार से उसके माथे पर चिंता की लकीरें उभरने लगी है। लॉकडाउन के दौरान घर में बंद और ऊपर से फसलों के खराब होने के चलते रातों की नींद उड़ने लगी है। बारिश के चलते पूरे शहर में चारों तरफ कीचड़ और पानी जमा हो गया है। कुछ जगहों पर कच्चे मकान भी धराशायी हो गए हैं। निचले इलाकों में पानी की निकासी व्यवस्था नहीं होने के कारण जल भराव हो गया है। कुछ जगहों पर कीचड़ और गंदगी का आलम नजर आने लगा है। घड़साना राहत समूह की ओर से लॉकडाउन के दौरान गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले दिहाड़ी मजदूरों, अनाथों और लवारिस लोगों को भूख से बचाने के लिए अन्नपूर्णा किट दी जा रही है। अभिषेक फिलिंग स्टेशन के मालिक विजय सिंह मीणा और थानाधिकारी विजेंद्र शिला ने बताया कि लॉकडाउन के दौरान कोई भी व्यक्ति भूखा नहीं रहे, इसके लिए सभी मिलजुल कर प्रयास कर रहे हैं। जरूरतमंद लोगों को आटा, दाल, चावल एवं मसाले की किट दी जा रही है ताकि वे अपना व अपने परिवार का पेट भर सके। विजय मीणा ने बताया कि उनके द्वारा आज कई जरूरतमंद परिवारों को राहत किट दी गई, जो आगे भी जारी रहेगी। इसी तरह अन्य ताज़ा खबरों के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले आने वाला वीडियो आपके मोबाइल तक सबसे पहले पहुंच जाए।